नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे DOCTRINE OF ECLIPSE। जो DOCTRINE OF ECLIPSE है ये भी जुडिशियल रिव्यू से रिलेटेड है। तो अगर आपको जुडिशियल रिव्यू के बारे में नहीं पता तो मैं दो मिनट में बता देता हूँ, और जिन स्टूडेंट्स को जुडिशियल रिव्यू की जानकारी है वह इस वीडियो को दो मिनट आगे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, अगर कोई भी कानून पार्लियामेंट के द्वारा बनाया जाता है या स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया जाता है, और अगर वह कानून कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं है, अगर कॉन्स्टिट्यूशन के सिद्धांतों को अगर वह उसका हनन करता है, उन सिद्धांतों का अगेंस्ट है उन सिद्धांतों के, तो हम जुडिशियरी के पास पीआईएल लेकर जा सकते हैं और जुडिशियरी से रिक्वेस्ट कर सकते हैं, dear judiciary, this law is not with according to the constitution, so kindly struck it down. आप इसे इनवैलिड और अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करते हैं। तो दोस्तों, जब जुडिशियरी किसी भी लॉ को जब एग्जामिन करती है तो उसको पार्ट बाय पार्ट एग्जामिन करते हैं, करती है, क्योंकि किसी भी लॉ का क्लॉजेस होता है, सब क्लॉजेस होता है, उसके बहुत सारे पार्ट्स होते हैं। तो दोस्तों, जुडिशियरी भी यही करती है। और मान लीजिए अगर जुडिशियरी ने अगर किसी भी एक लॉ के किसी भी एक पार्ट को अगर अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इनवैलिड घोषित कर दिया, डिक्लेयर कर दिया, तो क्या वो जो लिखा हुआ है वो फिजिकली वहाँ से हटाना पड़ेगा या वहाँ से हट जाएगा? सबसे पहला क्वेश्चन, जिस क्लॉज को या जिस पार्ट को अनकॉन्स्टिट्यूशनल, इनवैलिड डिक्लेयर किया गया है, क्या वह हमेशा के लिए इनवैलिड डिक्लेयर हो गया या फिर फ्यूचर में कभी वह दोबारा से एक्शन में आ भी सकता है? ये दो क्वेश्चंस पे हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, पहले एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए एक हमारे पास आधार एक्ट का एग्जाम्पल है, ऐसा हुआ भी था। तो आधार एक्ट जाता है सुप्रीम कोर्ट के पास, डियर सुप्रीम कोर्ट, ये जो आधार एक्ट है ये कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं है। ये जो पीआईएल करता होते हैं, जो जनहित याचिका दायर करते हैं, वह जाकर तर्क देते हैं, वह बोलते हैं डियर सुप्रीम कोर्ट, ये जो है ये आर्टिकल 21 ए जो कॉन्स्टिट्यूशन का है, जो कि right of education, right of education का बात करता है, राइट टू एजुकेशन का बात करता है, ये उस प्रिंसिपल के खिलाफ है। और इसमें जो क्लॉज 4 है, क्लॉज 4 ये बोलता है कि जो आधार है, आधार होगा कंपलसरी एजुकेशन के लिए भी, लेकिन आप फ्री और कंपलसरी जब एजुकेशन आप प्रोवाइड करा रहे हैं तो इसमें आपको आधार कार्ड बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। ये तर्क दिया गया क्योंकि ये तो हमारा फंडामेंटल राइट है, फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन, जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 21 ए में दिया हुआ है।
तो जुडिशियरी ने आधार एक्ट के सारे क्लॉजेस को जांचा। क्लॉज वन अच्छा ठीक है, क्लॉज टू ये भी सही है, कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से है, क्लॉज थ्री ये भी कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से है, क्लॉज फोर नहीं, ये कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट ने पाया। तो क्या ये जो क्लॉज फोर है इसे फिजिकली यहाँ से डिलीट करना पड़ेगा, हटाना पड़ेगा? तो जवाब है नहीं। अगर जुडिशियरी किसी भी पार्ट ऑफ लॉ या किसी भी क्लॉज को अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर करती है तो वह फिजिकली वहाँ से नहीं हटाया जा सकता, वह वहीं पे मौजूद रहेगा पर वह एक्शन में नहीं आएगा, उसे इम्प्लीमेंट नहीं किया जाएगा। इसे जुडिशरी हटा क्यों नहीं सकती? Because amending the law is the function of the legislature and not of judiciary. तो इसीलिए इसे हटाया नहीं जा सकता। सबसे पहला जो कॉन्सेप्ट है DOCTRINE OF ECLIPSE का। क्या यह कानून फ्यूचर में दोबारा कभी आ सकता है? तो हाँ, आ सकता है। इस पर फिलहाल अभी ग्रहण लगा है। एक्लिप्स का क्या मतलब होता है? ग्रहण लगना। ग्रहण क्यों लगा है? तो ग्रहण इसलिए लगा है क्योंकि इसके, क्योंकि ये जो क्लॉज है, एक जो आर्टिकल है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, उसके प्रिंसिपल्स को वायलेट करता है। तो दोस्तों, यह कौन सा प्रिंसिपल है? वह है right to education, article 21 A. तो अगर मान लीजिए फ्यूचर में कभी भी पाँच साल के बाद, दस साल के पास बाद, ऐसा हम एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल लेते हैं, अगर हमारे पार्लियामेंट ने, हमारे लेजिस्लेचर ने आर्टिकल 21 ए को रिपील कर दिया, अगर उसे कॉन्स्टिट्यूशन से हटा दिया, क्योंकि आर्टिकल 21 ए था नहीं, जुड़ा है बाद में, तो अगर फिर से इसे कॉन्स्टिट्यूशन से हटा दिया जाता है तो ये जो क्लॉज फोर है आधार एक्ट का, ये फिर से एक्शन में आ जाएगा। इस पर जो लगा हुआ ग्रहण है वह समाप्त हो जाएगा, क्योंकि यह एक्शन में इसलिए नहीं था क्योंकि यह कॉन्स्टिट्यूशन के एक प्रिंसिपल को वायलेट कर रहा था। लेकिन अगर वह कॉन्स्टिट्यूशन का प्रिंसिपल ही बाद में अमेंड कर दिया जाए, उसे रिपील कर दिया जाए, तो फिर से ये जो क्लॉज फोर है यह फिर से एक्शन में आ जाएगा ऑटोमेटिकली। तो इसे कहते हैं DOCTRINE OF ECLIPSE, कि थोड़े समय के लिए किसी भी कानून पे ग्रहण लगता है। अर्थात अगर किसी भी कानून को अनकॉन्स्टिट्यूशनल इनवैलिड डिक्लेयर करती है जुडिशरी, तो इसका यह मतलब नहीं कि वह हमेशा के लिए, अपने पूरे जीवन के लिए वह अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो गया। हाँ, अगर फ्यूचर में जिस प्रिंसिपल के चलते, कॉन्स्टिट्यूशन के जिस प्रिंसिपल के चलते उसे अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया गया है, अगर उस प्रिंसिपल को ही अमेंड कर दिया जाए, रिपील कर दिया जाए, तो वह कानून फिर से एक्शन में आ जाएगा।
और जो ग्रहण लगा था इस कानून पर वह हट जाएगा। तो दो चीज़ हम यहाँ से जान सकते हैं, there is no need to physically remove the law and judiciary can not do this because amending and repealing the law is the function of the parliament, that is the union legislature and not of judiciary. And second, every law is declared invalid, uh, not for the infinite time, for, uh, infinite time के लिए नहीं होता है, एक फाइनाइट टाइम के लिए होता है। और अगर हम जो प्रिंसिपल के कारण ये लॉ जो है वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर हुआ, अगर उस प्रिंसिपल को, सिद्धांत को ही कॉन्स्टिट्यूशन से फ्यूचर में अमेंड कर दिया जाता है या उसे रिपील कर दिया जाता है तो ये लॉ फिर से आ जाएगा एक्शन में। तो मैंने वही सारा चीज़ यहाँ पे लिखा है दोस्तों इस स्लाइड में, और मैंने आपको समझा दिया, तो इसे फिर से बताने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को। धन्यवाद।